हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Aspirants में एंड हम vehicle crash and road safety से रिलेटेड एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल देखने वाले हैं। द हिंदू में प्रिंट था एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके प्रीलिम्स एंड मेंस के लिए, खासकर आपको अगर मेंस का आंसर राइटिंग करना है तो उसके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ठीक है। तो हम अभी देखेंगे कि केंद्र और राज्यों को एक ही पृष्ठभूमि में काम करने की ज़रूरत है, क्योंकि जो रोड से संबंधित दुर्घटना है उनमें काफ़ी वृद्धि हो रही है और कुछ लक्ष्य रखे गए हैं जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आपको अगर फैक्ट याद करना है इससे रिलेटेड तो 50% की कमी लाना है 2025 तक और 30 शून्य करना है, ठीक है। जो सड़क दुर्घटनाओं से संबंधित मौतें हैं उनको शून्य करना है 2030 तक। इसके अलावा जो सड़क परिवहन और राज्य मंत्रालय है, इसने 2020 में एक सम्मेलन में भाग लिया था स्वीडन में, और यहाँ पे डिसाइड किया गया था कि हम 2030 तक सड़क दुर्घटनाओं में जो मौतें हैं उनको शून्य करने की पूरी कोशिश करेंगे। इसके अलावा देखिए जो जिम्मेदारी है खासकर सड़क दुर्घटनाओं से संबंधित वह राज्यों की है, लेकिन केंद्र सरकार को भी इसके साथ मिलकर काम करना चाहिए, तभी इनमें कमी लाई जा सकेगी। और अगर नंबर्स की बात करें तो 2011 में देखिए एक लाख बयालीस हज़ार करीब लोगों की मौत हुई। अब ये नंबर बढ़ के 2019 में एक लाख इक्यावन हज़ार के आसपास हो गई। 2020 में देखिए एक लाख एक तैंतीस हज़ार करीब मौतें हुई, ठीक है। तो कोरोना काल के दौरान क्या बहुत सारे सड़क दुर्घटनाओं में कमी देखी गई थी, तो इन्हीं का कुछ कारण था। लेकिन 2021 में अगर देखेंगे तो हम फिर से ये बढ़ा हुआ नज़र आएगा, ठीक है। अब इसके अलावा देखिए मृत्यु दर जो है वो भी अगर 100 प्रति 100 पे देखें तो 2001 में 26.9% थी और 2011 में बढ़ी 28% हो गई एंड 2020 में ये सैंतीस दशमलव पाँच चार प्रतिशत बढ़ गया, ठीक है। यानी कि 100 लोगों में प्रति 100 लोग जो एक्सीडेंट हो रहा है वहाँ पे 37 लोग करीब डेथ हो जा रहा है। इसके अलावा देखिए अब मोटरसाइकिल पे 4 साल से जो कम उम्र के बच्चे हैं उनके लिए भी क्रैश हेलमेट यानी कि हेलमेट की ज़रूरी है और safety हार्नेस यानी कि जो safety से संबंधित मेजर हैं उनको ज़रूरी कर दिया गया है। इसके अलावा 2010 में संयुक्त राष्ट्र महासभा जो थी वो सड़क सुरक्षा के लिए एक कार्रवाई दशक की घोषणा की थी, दो, जो 2011 से 2020 तक चलना था और डिसाइड किया गया था 2020 तक इसमें सड़क दुर्घटनाओं में 50% की कमी की जाएगी और भारत समेत बहुत सारे देश इसमें शामिल हुए थे, लेकिन ये पूरी तरह से फेल हो गया। अब देखिए कोर्ट का इंटरवेंशन भी यहाँ पे ज़रूरी हो गया है क्योंकि संख्या बहुत ज़्यादा है और इससे संबंधित एक समिति की भी गठन की गई थी जो जिसका नाम है के एस राधाकृष्णन। तो ये समिति 2014 में गठित किया गया था इसी सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के द्वारा।
तो इसने कुछ सुझाव भी दिए थे जिसमें से कुछ आपको याद करने ज़रूरी हैं। तो अब इसमें देखिए सड़क सुरक्षा परिषद का गठन करना, प्रमुख एजेंसियों का गठन करना, सड़क सुरक्षा कोष बनाना, सड़क सुरक्षा कार्य योजना की अधिसूचना जारी करना, जिला स्तर पर भी सुरक्षा समिति का गठन करना, इंजीनियरिंग में सुधार लाना और ब्लैक स्पॉट का पहचान करना, यातायात शांत करने के उपायों को पहचानना, सड़क सुरक्षा ऑडिट करना, सड़क सुरक्षा अधिक उपकरणों का भी अधिग्रहण करना, ट्रॉमा केयर सेंटर की स्थापना करना और स्कूल के स्तर पे सड़क सुरक्षा संबंधित पाठ्यक्रम को शामिल करना, ये सब चीज़ें शामिल थीं। अब ग्राउंड रियलिटी क्या है वो देख लेते हैं कि 1988 में मोटर वाहन अधिनियम लाया गया था, इसको 2019 में संशोधित किया गया, ठीक है। और इसमें बहुत सारे खंड जोड़े गए और यातायात उल्लंघनों पर अधिक कठोर नियम बना दिए गए। 1 सितंबर 2019 को ये जो प्रभावी हुआ, इसका बहुत सारा विरोध देखने को मिला बहुत सारे राज्यों में। और उसके बाद क्या हुआ कि अधिकांश राज्यों ने यातायात उल्लंघन शुल्क में वृद्धि नहीं की, ठीक है। कहा गया कि औसत भारतीय जो हैं उनका जो यातायात शुल्क देना है वो ज़रूरत से ज़्यादा है, तो ये नहीं दे पाएंगे, इसलिए बहुत सारा विरोध हुआ, तो बहुत सारे राज्यों ने इसको वापस ले लिया और बहुत सारे लोग जो थे इसके खिलाफ अदालत तक चले गए, ठीक है। और मिला जुला के कह सकते हैं कि जो अपेक्षित प्रभाव इस कानून का देखना था वो महसूस ही नहीं किया जा सका। इसके अलावा देखिए बहुत सारे लोगों ने चालान का रकम बहुत ज़्यादा होने की वजह से अपने बाइक को आग लगा दिया था। अब इसके अलावा कह रहा है जो परिवर्तन जनशक्ति है, ठीक है, यातायात से निपटने के लिए वो पर्याप्त नहीं है। यानी कि जो अगर हम एक ही एग्जाम्पल देखें कि जो ट्रैफिक पुलिस है वो पर्याप्त नहीं है ट्रैफिक से निपटने के लिए। इसके अलावा देखिए प्रक्रियाओं का स्वचालन भी अपनी प्रारंभिक स्तर पर, यानी कि ऑटोमेशन जो है या ऑटोमोबाइल सेक्टर में वो अभी बहुत ही कम है, ठीक है। खासकर खासकर जो road safety से रिलेटेड ऑटोमेशन है वो सिर्फ बड़े शहरों में ही है अभी, और वो भी अपने प्रारंभिक चरण में है। इसके अलावा देखिए इंटेलिजेंस ट्रैफिक मैनेजमेंट सिस्टम लागू किया जाए और राज्य ये जो हिट एंड रन के मामले होते हैं, यानी कि ठोकर मार के लोग जो भागने लगते हैं उसको कंट्रोल करने में सहायक सिद्ध होगा, ठीक है, और इनको राजमार्गों पे लगाया जाए। इसके अलावा देखिए ब्लैक स्पॉट में सुधार लाना ज़रूरी हो गया है। ब्लैक स्पॉट जहाँ पे अधिक दुर्घटनाएं होती हैं उसको ब्लैक स्पॉट कहा जाएगा। इसके अलावा यातायात शांत करने के उपायों के लिए भी पर्याप्त धन धन जो है वो नहीं खर्च किया जा रहा है। कहा जा रहा है कि साठ प्रतिशत से अधिक दुर्घटनाएं जो हैं वो कथित तौर पर तेज गति के कारण हो जाती हैं। स्पीड लिमिट से संबंधित साइन बोर्ड, खासकर राष्ट्र राज्य के जो राजमार्ग है, स्टेट हाईवे जिसको बोला जाता है, या फिर और जो छोटी सड़कें हैं वहाँ पे कुछ नहीं दिखता। परिवहन से संबंधित देखिए जो आ, कुछ और कहा जाता है कि जो सरकारी निगम में काम करने वाले लोग हैं परिवहन संबंधित कंपनियों में, यानी कि जो ड्राइवर है, कंडक्टर है और या फिर और जो कर्मचारी हैं, वह संगठित क्षेत्र का लाभ नहीं ले पाते हैं, यानी कि उनको जो पेंशन भत्ते वो चीज़ें होती हैं वो नहीं मिल पाती। और जो प्राइवेट सेक्टर में है वो देखिए अल्प वेतन की वजह से उनको साप्ताहिक अवकाश भी नहीं मिलता, अल्प वेतन मिलता है, इसलिए वो ओवर टाइम करने पे मजबूर हो जाते हैं। ये सब कारण होती हैं कि दुर्घटनाओं में भी वृद्धि देखी जाती है और उनकी सेवा शर्तों में सुधार नहीं किया जा रहा है। अब देखिए सड़क सुरक्षा के प्रति उनका जो रवैया है वो बोर्ड के ऊपर से होने वाली की उम्मीद नहीं की जा सकती, ठीक है। यानी कि जो लापरवाही है वो ज़्यादातर बढ़ता ही जा रहा है। अब इसके अलावा देखिए अनसेफ रोड के बारे में कहा जा रहा है कि जो रोड है वो भी सेफ नहीं है। क्यों नहीं सेफ है? एक तो देखिए जो गड्ढे हैं आजकल बहुत सारा देखने को मिलता है, खासकर बरसात के बाद, और बरसात के मौसम में बहुत सारे गड्ढे हो जाते हैं रोड पे। उन सब चीज़ों के अलावा जो ड्राइविंग स्किल है वो भी भारत में सही नहीं है। अगर आपको लाइसेंस प्राप्त करना है तो कहीं पे भी चले जाइए, कोई कठोर व्यवहारिक परीक्षा नहीं होती है, लिखित परीक्षा नहीं होती। खासकर बहुत सारे राज्य ऐसे हैं जहाँ पे ड्राइविंग ट्रैक ही नहीं है। दिल्ली जैसे शहरों में तो आपको दिख जाएगा, बिना प्रशिक्षण के आपको <clears throat> लाइसेंस नहीं मिलता, लेकिन बहुत सारे राज्य ऐसे हैं जहाँ पे आपको वैसे ही लाइसेंस, ड्राइविंग लाइसेंस मिल जाते हैं। इसके अलावा देखिए कहा जा रहा है कि अगर ड्राइविंग लाइसेंस कुछ जगहों पे निलंबित कर दिए जाते हैं तो पुनः प्रशिक्षण के लिए कोई संस्था ही नहीं है फिलहाल भारत में, और ये सब चीज़ें समस्या बन के आ रही हैं। उसके अलावा देखिए जो मोटर वाहन अधिनियम लाया गया था वो भी पूरी तरह से लागू नहीं किया जा सका, इस वजह से समस्याएं बढ़ रही हैं। अब इसके अलावा देखिए सड़क हादसों के शिकार लोगों में ज़्यादातर जो हैं वो दोपहिया वाहन वाले ही हैं, खासकर उसमें जो पीछे बैठे सवार लोग होते हैं। हेलमेट लगाना अनिवार्य कर दिया गया है, फिर भी बहुत सारी लापरवाही हमको देखने को मिलती है। अब इसके अलावा कहा जाए दृढ़ इच्छा शक्ति की कमी भी है राज्यों के अंदर, ठीक है। राज्य जो है वो पूरी तरह से प्रयास नहीं कर रहे हैं। किशोरों से संबंधित अपराध जो है, यानी कि अगर अट्ठारह साल से कम आयु के जो बच्चे हैं वो अगर दुर्घटना करते हैं तो उनसे संबंधित कोई सख्त कानून नहीं लाया गया है। इसके अलावा इमरजेंसी रिस्पांस सपोर्ट टीम जो है वो यानी कि अखिल भारतीय आपातकालीन प्रतिक्रिया प्रतिक्रिया संख्या जो 112 है उस पर भी अगर आप डायल करते हैं तो यहाँ पे भी थोड़ी बहुत लापरवाही देखी जा रही है, लेकिन ओवरऑल ये ठीक ठाक काम कर रहा है। और दुर्घटना पीड़ितों के जीवन को सुनहरे समय को बचाने के लिए उपयोगी साबित हुआ है ये 112 नंबर।
और कहा जा रहा है कि ये जो सिस्टम है वो सभी राज्यों में समान रूप से लागू भी नहीं किया जा सका है। इसके अलावा जो सी सी टी एन एस है, यानी कि अपराधों से संबंधित जो राष्ट्रीय नेटवर्क बनाया गया है, अब उसमें क्या हुआ है कि जो दुर्घटनाएँ हैं, सड़क संबंधित दुर्घटनाएँ, उसको भी शामिल कर दिया गया है। तो इससे क्या होगा कि दुर्घटना का पहचान किया जा सकेगा और उसका उपचार भी किया जा सकेगा। और इसके अलावा जो एक अलग से एकीकृत सड़क दुर्घटना डेटाबेस बनाया जा रहा है, ठीक है, मंत्रालय के अंतर्गत ही, उसको विश्व बैंक जैसी संस्था वित्त पोषित कर रही है। इससे क्या करेंगे, हम दुर्घटना का डेटाबेस बनाएंगे और सड़क सुरक्षा में सुधार करेंगे। उसके अलावा कहा जा रहा है कि देखिए दुर्घटना में होने वाले मौतों में पचास परसेंट कमी का लक्ष्य जो था उसको तो हम नहीं पा सकें। इसके अलावा क्या हुआ, पिछले दशक में सड़क दुर्घटनाओं में जो मौतें हो रही हैं उसमें वृद्धि भी हो गई, ठीक है, लक्ष्य तो प्राप्त नहीं किए, ऊपर से वृद्धि हो गई। और राज्य और जो केंद्र हैं वो मिलकर काम नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे लापरवाही बहुत बड़ी देखी जा रही है केंद्र और राज्यों के बीच, ठीक। तो इनको मिलकर काम करना होगा, बुनियादी ढांचे में सुधार लाना होगा, तभी सड़क दुर्घटनाओं में कमी की जा सकेगी, ठीक है। तो और ये एक व्यवहारिक दृष्टिकोण होगा इस, अगर केंद्र और राज्य मिलके काम करें तो। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन था, आपको पढ़ना चाहिए और इससे रिलेटेड आपको जो भी नोट्स हैं वो आप बना सकते हैं। बहुत ही बेसिक है और बहुत ही इंपॉर्टेंट। Okay, thank you.